Hi guys, welcome to question bank craft. आज मैं आपको लड्डू गोपाल जी के लिए एक बहुत ही सुंदर सा और बहुत ही आरामदायक आसन बनाना सिखाऊंगी जो सर्दियों के लिए एकदम बेस्ट है और आप इसको बहुत ही आसानी से रेडी कर सकते हैं। तो जैसे इससे पहले के वीडियोस में हमने कान्हा जी के लिए एक बहुत ही सुंदर सा शॉल बनाना देखा था, जिसका वीडियो आई थिंक मैंने कल ही पोस्ट किया था, वो भी आप चेक कर सकते हैं। इसके अलावा लड्डू गोपाल जी की ड्रेसेस, कैप, पोंचू और भी बहुत सी चीज़ें हमने बनाई हैं। मैं सभी वीडियोस के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दूंगी, आप लोग वहां से चेकआउट ज़रूर करें। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको आसन का बेस दिखा देती हूँ। तो इसका बेस जो है मैंने बकरम और फैब्रिक का यूज़ करके बनाया है। इसके लिए आपको सबसे पहले बकरम जो होता है उसका इस तरीके का एक राउंड कट करना है। उसके बाद उसके ऊपर आप कोई भी फैब्रिक यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आप अगर पूरे आसन पे स्टिचिंग कर रहे हैं तो बकरम और फैब्रिक को भी आप आपस में स्टिच करते हुए जोड़ सकते हैं, बट मैं यहाँ पे इसको पेस्ट करके तैयार कर रही हूँ, इसलिए मैंने सिंपली ग्लू की मदद से इन दोनों को आपस में पेस्ट कर लिया है। आप इसमें एकदम बढ़िया अच्छा सा मोटा सूती कपड़ा यूज़ करेंगे तो वो काफ़ी सही रहेगा। यहाँ पे मैंने भी एक सूती कपड़ा ही यूज़ किया है। तो यहाँ पे देखिए अब हम जो हैं ऊन की मदद से चोटी गूंथ के तैयार करेंगे। तो चोटी गूंथने के लिए देखिए यहाँ पे मैंने येलो कलर की ऊन का यूज़ किया है। आप कलर्स अपने हिसाब से ले सकते हैं। आप इसे मल्टीपल कलर में तैयार करेंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगेगा। यहाँ पे देखिए मैंने चार चार ऊन के पीस को एक तरफ इकट्ठा किया है। जैसे देखिए ये चार की एक सेट है, ये फोर का एक सेट है और ये फोर का एक सेट है। इस तरीके से थ्री सेट्स हमने चार चार ऊन के पीस लेते हुए तैयार किए हैं। अब इनको ऊपर से एकदम प्रॉपर लेते हुए हम इकट्ठा कर लेंगे इस तरीके से, क्योंकि हम एक बहुत ही प्रॉपर सी ब्रेड बनाने वाले हैं। नॉर्मली जैसे चोटी गूंथते हैं वही चीज़ करनी है। तो मैंने देखिए यहाँ पे इनको इकट्ठा कर लिया है। अब आप एक छोटा सा ऊन का पीस ले लीजिए और उसकी मदद से जो है हम इनको बांध देंगे आपस में। यहाँ पे सिंपली इस तरीके से इनको पकड़ के आपको एक नॉट लगा देनी है। फ्रेंड्स मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि ये बहुत ही सुंदर सा और अनोखा सा आसन आप लोगों को कैसा लगा। पूरा हम चोटी बना के इसको तैयार करेंगे। तो अब देखिए यहाँ पे मैंने इसकी जो है अगेन थ्री थ्री सेट्स में डिवाइड कर लिया है। अब सिंपली जैसे हम चोटी गूंथते हैं वही चीज़ करनी है। इस तरीके से आप ऊन को जो है हल्के हाथों से लें और चोटी गूंथने। यहाँ पे आपको ऊन को बहुत ज़्यादा टाइटली नहीं पकड़ना है, एकदम हल्के हाथों से जो है आपको एक ब्रेड बनानी है।
इस तरीके से। ये यहाँ पे मैंने मल्टीपल कलर्स में इसको रेडी करने का सोचा है, तो मैंने कुछ कलर्स जो हैं पहले से पिक कर लिए थे, लाइक पिंक, ब्राउन और एक मैंने थ्री कलर्स में भी रेडी की है ब्रेड। मैंने पहले भी बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल्स के आसन के ट्यूटोरियल आप लोग के साथ शेयर किए हैं और वो सारे के सारे आसन जो हमने कान्हा जी के लिए बनाए थे वो बहुत ही न्यू स्टाइल के थे। मैं कोशिश करूंगी कि सारे वीडियोस जिनके बारे में मैंने आपको इस वीडियो में बताया है उनके लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूं, सो that आप डायरेक्टली वहां से उन वीडियोस को भी चेक कर सकते हैं। अब यही चीज़ हम लास्ट पॉइंट तक कर लेते हैं। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, ये येलो वाली जो हमारी ब्रेड थी वो मैंने कंप्लीट कर ली। इसके दूसरे एंड पे भी मैंने नॉट टाई कर दिया था। और जैसे मैंने आपको बताया था कि मैंने और भी ब्रेड्स तैयार की हैं, ये हमने पिंक कलर में रेडी की है। ये देखिए, ये हमने पिंक कलर में रेडी की है। ये थ्री कलर्स में मैंने रेडी की है, जैसे मैंने आपको बताया कि आप मल्टीपल कलर में इसको तैयार कर सकते हैं। और ये हमने यहाँ पे ब्राउन कलर में बनाई है। ये वीडियो में थोड़ी सी अलग विजिबल हो रही है। ये देखिए, अब इसका रियल कलर आ रहा है। ये हमने इस तरीके से ब्राउन कलर में प्रिपेयर की है। आपको भी ऐसे ही करके अलग अलग कलर्स में ब्रेड तैयार करनी है। तो आइए फिर आसन पे धीरे धीरे एक एक करके इन सभी चोटियों को हम अच्छे से सेट कर लेते हैं। तो सबसे पहले ये जो ब्राउन वाला कलर है इसको हम इस बेस के एकदम सेंटर से यहाँ से लगाना स्टार्ट करेंगे। तो सेंटर वाले हिस्से पे देखिए आपको इसको इस तरीके से प्लेस करना है। ये देखिए इस तरीके से रख दिया। उसके बाद यहाँ पे इस ब्रेड को ऐसे ऐसे करके घुमाते रहिए इस तरीके से, सिंपली ऐसे घुमाना है। और उसके बाद अगर आप मल्टीपल कलर में बना रहे हैं तो इसके एंड पॉइंट से दूसरा कलर आप स्टार्ट कर सकते हैं। ये देखिए कुछ इस तरीके से जो है एक बढ़िया सा हमारा राउंड तैयार हो जाए। यहाँ देखिए थ्री कलर्स को हमने स्टिच लगा लिया है। अब जो ये हमने मल्टीपल कलर में रेडी किया था इससे इसकी बाउंड्री देके इस आसन को हम कंप्लीट कर लेते हैं। लास्ट ब्रेड को स्टिच करने के बाद फाइनली हमारे प्यारे से लड्डू गोपाल जी के लिए एक बहुत ही सुंदर सा ऊनी आसन बनके बिल्कुल तैयार है। तो देखिए ये आसन बहुत ही कंफर्टेबल बना है, बहुत ही आसानी से आप इसको तैयार कर सकते हैं और कान्हा जी बड़े आराम से इसके ऊपर बैठ भी सकते हैं। तो आप भी अपने लड्डू गोपाल जी के लिए इस आसन को ज़रूर ट्राई करें और मुझे भी कमेंट्स में बताएं कि ये आइडिया आप लोगों को कैसा लगा।
गाइज़ इस आसन को आप बहुत इजीली कैरी कर सकते हैं। लाइक अगर आप लड्डू गोपाल जी को किसी रूम में बिठा रहे हैं तो वहाँ पे आप इसको लगा सकते हैं। अगर आप कान्हा जी को अपने घर के मंदिर में बिठा के रखते हैं तो वहाँ पे भी आप इस आसन को लगा के उसके ऊपर लड्डू गोपाल जी को आराम से बिठा सकते हैं। इसके अलावा जैसे अभी सर्दियों का टाइम है तो इसीलिए हमने स्पेशली ऊनी आसन तैयार किया है कान्हा जी के लिए, वूलन आसन। तो सर्दियों के टाइम पे जैसे धूप में कान्हा जी को हम बिठाते हैं तो वहाँ पे भी आप इस आसन को कैरी कर सकते हैं, इसके ऊपर आराम से कान्हा जी बैठ जाएंगे। और इसकी सबसे बेस्ट बात है कि किसी भी साइज़ के कान्हा जी के लिए तैयार हो सकता है। आप इसको और बड़ा बना सकते हैं, छोटा भी बना सकते हैं अपने कान्हा जी के साइज़ के हिसाब से। और यहाँ पे देखिए इस पे ब्रेड जो है वो भी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। जैसे मैंने एक ब्रेड के लिए तीन सेट्स लिए थे, जिसमें एक सेट में चार उनके पीस थे। आप उनको फाइव सिक्स भी कर सकते हैं, टू भी कर सकते हैं, मतलब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, मोटी पतली जैसी चोटी आपको गूंथनी हो आप वैसे कर सकते हैं। तो ये था मेरा एक बहुत ही स्पेशल वीडियो जो मुझे आप लोगों के साथ शेयर करना था। मैंने अपने कान्हा जी के लिए एक बहुत ही प्यारा सा आसन तैयार किया है जिस पे वो आराम से बैठ जाएंगे और मैं चाहती हूँ कि ये आप लोग भी ट्राई करें, अपने कान्हा जी के लिए इसे ज़रूर से ज़रूर बनाएं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं ऐसी वीडियोस को देखने के लिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye, take care, Hare Krishna, Radhe Radhe.